इस लेक्चर में Birsa Munda और Munda Rebellion के बारे में डिस्कस करेंगे। ये रिसेंटली न्यूज में है। ये इमेज में देख सकते हो आप, ये है Birsa Munda जी, और इस इमेज में भी देख सकते हो Birsa Munda जी। अभी रिसेंटली न्यूज में इसलिए है क्योंकि इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है, जन्मदिन होता है 15 नवंबर को, और इन्होंने देखो नेशनल मूवमेंट चलाए थे कुछ, इनके इम्पैक्ट को देखते हुए, इनके प्रभाव को देखते हुए 2000 में 15 नवंबर 2000 को बिहार से झारखंड स्टेट अलग किया गया, यानी कि 15 नवंबर को ही अलग किया गया। ये डेट रखी गई झारखंड के क्रिएशन की। तो कौन थे Birsa Munda? देखो जो ट्राइबल फ्रीडम मूवमेंट चलाए थे इन्होंने, ट्राइबल फ्रीडम फाइटर थे। इन्होंने आज़ादी के लिए एक तरह से लड़ाई में योगदान दिया ट्राइबल्स के लिए। मुंडा ट्राइब से बिलोंग करते थे ये। मुंडा जो इनके नाम के पीछे लगा हुआ है, इनकी जाति का नाम है मुंडा, एक जाति है जो एसटी कैटेगरी में आती है शेड्यूल ट्राइब में, तो मुंडा ट्राइब से ही बिलोंग करते हैं। मुंडा ट्राइब के हीरो थे ये। इन्होंने नाइनटीन सेंचुरी में बिहार और झारखंड का जो एरिया है उसमें ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म के अगेंस्ट इन्होंने लड़ाई लड़ी। ब्रिटिश के अगेंस्ट ये भाई साहब इन्होंने विद्रोह छेड़ दिया था। उस विद्रोह के बारे में हम पढ़ेंगे। Birsa Munda जी ने जो विद्रोह चलाया था, Munda Rebellion के नाम से, मुंडा अपराइजिंग के नाम से जानते हैं। इन्हें देखो धरती अब्बा के नाम से भी जानते हैं, या फिर अर्थ फादर, इंग्लिश में अर्थ फादर या धरती अब्बा बोल सकते हो। 15 नवंबर 1875 को इनका जन्मदिन होता है, मतलब जन्म होता है 1875 को। इनकी एक आइडियोलॉजी है, विचारधारा, फिलॉसफी, जिसका नाम है बिरसेट। इसका मतलब है कि इन्होंने जो रिफॉर्म किए ना, कुछ संशोधन इन्होंने किए, कुछ सुधार किए समाज में, उन्हीं को बोलते हैं बिरसेट। क्या सुधार किए? देखो इन्होंने कुछ रिफॉर्म किए ट्राइबल सोसाइटी में। इन्होंने लोगों से अपील की कि जो भाई साहब ये विच क्राफ्ट है, विच क्राफ्ट का मतलब है जैसे सुपरस्टिशन होते हैं ना, जैसे बहुत सारे ऐसे होते हैं कि किसी में मान लो भूतनी आ गई या किसी में माता आ गई और उसको पीटते हैं लड़की को या लड़के को, इस तरह की जो एक्टिविटी है इनको छोड़ने के लिए बोला। इसके बजाय इन्होंने कहा कि भाई साहब आप प्रेयर करो, प्रार्थना करो, भगवान में विश्वास करो, फेथ रखो गॉड में, और जो अल्कोहल का यूज करते हैं, शराब दारू ये पीते हैं, नशीले पदार्थ, इनको छोड़ो और कोड ऑफ कंडक्ट ऑब्जर्व करो, यानी कि एक बिहेवियर अपना सही रखो। तो ये जो आइडियोलॉजी है इनकी, ये फेथ है जो, इसी को बोलते हैं बिरसेट या बिरसात। इनके अचीवमेंट क्या रहे? देखो Birsa Munda जी ने एक मूवमेंट चलाया जिसका नाम है उल्लूगुलन। उल्लूगुलन के बारे में 2020 में upsc ने पूछा कि उल्लूगुलन किससे रिलेटेड है। बस इतना बताता ना कि मुंडा जो रिबेलियन है उससे रिलेटेड है, मुंडा अपराइजिंग या Munda Rebellion, तो उसी को बोलते हैं उल्लूगुलन। उल्लूगुलन का मतलब होता है इनकी भाषा में, देखो जो मुंडा जो ट्राइब भाषा बोलती है लैंग्वेज, उस भाषा में उल्लूगुलन का मतलब है ग्रेट तुमुल्त, यानी कि एक तरह से अपराइजिंग, विद्रोह, रिबेलियन, विद्रोह मान लो आप, विद्रोह बोलते हैं उनकी भाषा में उल्लूगुलन।
इन्होंने ये चलाया था जो एक्सप्लोटेशन और डिस्क्रिमिनेशन होता था इनके विरोध मतलब इनके अगेंस्ट में ब्रिटिश गवर्नमेंट करती थी। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट ये चलाया था, क्योंकि वो शोषण करती थी, भेदभाव करती थी इनके खिलाफ। और इसको देखते हुए जो इन्होंने विद्रोह चलाया था, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक एक्ट पास किया था 1908 में, छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट। और छोटा नागपुर जगह झारखंड में ही है, उसी के नाम पे, उसी के आसपास ये ट्राइब रहती है, मुंडा ट्राइब। तो इस नाम से ये एक्ट पास किया और इसमें ये रेस्ट्रिक्शन लगाई कि जो ट्राइबल की लैंड है वो नॉन ट्राइबल को नहीं ट्रांसफ़र की जाएगी। यानी कि जो अनुसूचित जनजाति के लोग रहते हैं मुंडा ट्राइब के, इनकी जो पास में भूमि है जिसपे खेती वगैरह करते हैं, कृषि वगैरह, ये किसी और लोगों के को नहीं दी जाएगी, नहीं बेची जाएगी। तो ये मुंडा रिबेलियन है क्या और किस वजह से स्टार्ट हुई थी, इसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। One of the most important tribal movement है ये, जो ट्राइबल्स का, अनुसूचित जनजाति का जो मूवमेंट है, आंदोलन है किए थे, उनमें से एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Birsa Munda जी ने इसका नेतृत्व किया था, लेड किया था। और साउथ ऑफ रांची में, यानी कि झारखंड की जो अभी कैपिटल है उसके साउथ में, दक्षिण में ये स्टार्ट हुआ था। 1899 से लेकर 1900 तक ये मूवमेंट चला था। इसके कारण थे जो मुंडाज की दुख थे, उनके कारण की वजह से ये चलाई गई थी। और उनके दुख क्या थे? देखो, लैंड पॉलिसी थी ब्रिटिश गवर्नमेंट की। ये क्या है, जो ट्रेडिशनल लैंड सिस्टम था Birsa Munda उसके विरुद्ध गए थे, यानी कि जो ट्रेडिशनल लैंड सिस्टम के ब्रिटिश गवर्नमेंट खत्म करती जा रही थी, डिस्ट्रॉय कर रही थी। मुंडा जो कम्युनिटी रहती है यहाँ पे, मुंडा ट्राइब है, उसकी जो भूमि थी उस ट्राइब की, उसको छीन रही थी ब्रिटिश गवर्नमेंट और उन्हें खेती नहीं करने देती के दे रही थी और जंगलों को नहीं काटने देती थी। तो इसी के अगेंस्ट Birsa Munda जी ने रिबेलियन चलाया। यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट की जो लैंड पॉलिसी थी, उनकी ट्रेडिशनल सिस्टम थी, उनके पास जो भूमि थी उनको छीन रहे थे ब्रिटिश। और जो यहाँ पे मनी लैंडर थे और हिंदू लैंडलॉर्ड, वो भी इनकी लैंड को छीन रहे थे। मनी लैंडर होते हैं जो पैसा देते हैं उधार में, गाँव वगैरह में रहते हैं, जो पैसा देते हैं लोन में और फिर बहुत ज़्यादा ब्याज वसूलते हैं लोगों से। ऐसे ही हिंदू लैंडलॉर्ड थे, जमींदार, हिंदू जमींदार हुआ करते थे, वो इनकी भूमि को छीन रहे थे भाई साहब, इनसे भूमि लेते थे, मतलब इन्हें मान लो दिया, लोन दे दिया, कर्ज दे दिया, पैसे दे दिया, अब इन पर चुकाए नहीं जाते थे, उनकी भूमि को छीन लेते थे, बहुत ज़्यादा ब्याज लगाते थे। और तीसरा कारण था मिशनरीज, क्रिश्चियन मिशनरीज आए थे भाई साहब फॉरेन से, ब्रिटेन से, यूरोप से, जो क्रिश्चियन धर्म को, ईसाई धर्म को प्रोपागेट कर रहे थे यहाँ पे, मतलब क्रिश्चियन धर्म को फैला रहे थे। और जो इनके ट्रेडिशनल सिस्टम था, जो इनके रीति रिवाज थे, उनकी कल्चर को ये क्रिटिसाइज करते थे, बुराई करते थे कि तुम्हारी कल्चर तो बेकार है, तुम्हारी संस्कृति, रीति रिवाज, तुम्हारा धर्म बेकार है, हमारा सही है, हमारे धर्म को अपनाओ। तो भाई साहब ये तीन कारण थे, एक तो ब्रिटिश गवर्नमेंट लैंड पॉलिसी, और एक है मनी लैंडर हिंदू लैंड का, हिंदू लैंडलॉर्ड का अत्याचार, और मिशनरीज का ये क्रिटिसाइज करना उनके ट्रेडिशनल सिस्टम को, कल्चर को। इसकी वजह से मुंडा रिबेलियन चलाया।
तो मुंडा रिवेलियन के क्या सिग्निफिकेंस थे, क्या इंपॉर्टेंस है? देखो, मुंडा रिवेलियन के कारण ही जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो ये समझ गई थी कि भाई साहब हम इनकी भूमि को नहीं छीन सकते, वरना हमें यहाँ से जाना पड़ेगा। तो इन्होंने छोटा नागपुर टीनेंसी एक्ट चलाया, मतलब लागू किया 1908 में। इसके तहत जो डीकू थे, डीकू बोलते थे, ये मुंडा ट्राइब बोलते थे फॉरेनर को, विदेशी जो इनके यहाँ पे नहीं रहते थे, बाहर से आते थे यहाँ पे, उनको डीकू बोलते थे, फॉरेनर विदेशी। तो ये डीकू ट्राइबल लैंड को नहीं ले सकते, ये इस एक्ट में मेंशन किया कि ट्राइबल की जो भूमि है वो ट्राइबल्स के पास ही रहेगी, इन जनजाति के पास ही रहेगी। तो ट्राइबल पीपल की ये कैपेसिटी जान गए थे कि इनके पास भी कैपेसिटी है, ये इनजस्टिस अन्याय के अगेंस्ट विरोध कर सकते हैं और कॉलोनियल रूल है जो उसके अगेंस्ट भी ये विरोध देखा ब्रिटिश गवर्नमेंट ने मुंडा ट्राइब के जरिए। तो यही था बस इसमें।